दोस्तों, ये है Amazfit का नया smartwatch Pop 3S। चलिए इसे चेक करते हैं, देखते रहिए। तो ये है इसकी बॉक्स पैकिंग। जो की स्पेसिफिकेशंस है वो बॉक्स के पीछे मेंशन किया हुआ है। ये Ultra-large Display के साथ में आता है, AMOLED Display है 1.96 इंचेस का, फैशनेबल Curved Design है, metallic बॉडी है, फ़ोन कॉलिंग सपोर्ट करता है, बढ़िया battery life के साथ में आता है, 100 प्लस स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ को ये ट्रैक कर सकता है और हार्ट रेट और S P O two plus stress monitoring ये कर सकता है। ज़ेप एक्टिव करके आपको एप्लीकेशन जो है उसे इंस्टॉल करना है। और चलिए इसकी मैं unboxing कर लेता हूँ। इसे आप इस प्रकार से जो सील है उसे टेयर कर सकते हैं और बॉक्स के अंदर जो प्रोडक्ट है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये है वो smartwatch Pop 3S। अब Amazfit के जितने भी स्मार्ट वॉचेस का मैंने रिव्यू किया है, इनकी जो क्वालिटी है एक्सीलेंट लेवल की होती है और इनका जो प्राइसिंग है ये भी काफ़ी बढ़िया होता है। तो ये देखिए, ये है वो smartwatch. unboxing करने के बाद एक चीज़ जो मैंने इमीडिएटली नोटिस किया है वो ये है कि इसका जो Display है ये थोड़ा सा Curved है। काफ़ी अमेजिंग design है एक्चुअली। ये देखिए, यहाँ पर इस प्रकार से ये थोड़ा सा कर्व हो जाता है। इसका जो स्ट्रैप है ये सिलिकॉन मटेरियल से बना हुआ है, बकल टाइप का है, स्किन फ्रेंडली है। अगर आपको इसे रिप्लेस करना है तो स्प्रिंग मैकेनिज्म दिया हुआ है, बड़ी आसानी से आप इसे रिप्लेस कर पाएंगे। नीचे ये देखिए, ये है चार्जिंग पॉइंट्स और इसमें heart rate plus S P O two sensors भी दिया हुआ है। और इसकी जो बॉडी है ये भी काफ़ी यूनिक टाइप की मुझे लग रही है। ये है speaker आउट वेंट और इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन भी दिया हुआ है और एक बटन दिया हुआ है। अभी जो क्राउन है ये फंक्शनल है या नहीं, ऑन करने के बाद हमें पता चल जाएगा। मैं फ़िलहाल इसे ऑन करता हूँ। ये देखिए, Display की क्वालिटी ऑसम लेवल की है और इसका मैं सेटअप कर लेता हूँ, लेकिन उसके पहले देख लेते हैं कि बॉक्स में और क्या-क्या है। तो बॉक्स में आपको दो और चीज़ें मिलने वाली है। एक तो है ये यूज़र मैनुअल और ये है चार्जिंग डॉक। जो watch है इसके पीछे ये देखिए यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट्स दिया हुआ है। यहाँ पर जो डॉक है उसे कनेक्ट करना है, मैग्नेटिक है, चिपक जाएगा और इस प्रकार से इसमें जो बैटरी है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। तो ये जो ज़ेप एक्टिव एप्लीकेशन है इसे मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ स्मार्टफोन पर। तो इस watch का सेटअप मैंने कर दिया है। जैसे कि मैंने कहा, जो बॉडी है ये मेटल की बनी हुई है। जो फील है इस smartwatch का ये काफ़ी अलग है दूसरे स्मार्ट वॉचेस के कंपैरिजन में। और क्योंकि ये AMOLED Display है, नेचुरली जो Display की क्वालिटी है वो आपको इमीडिएटली पहले ही नज़र में अच्छी लगने लगेगी। तो ये है इसका डिफ़ॉल्ट watch फेस जो कि काफ़ी अच्छा है। Watch के साथ में काफ़ी बढ़िया तरीके से ब्लेंड होता है। प्लस जैसा इस बॉक्स पर दिया हुआ है वैसा ही इनिशियली फील मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। और जब आप अपनी उंगलियों को इसके ऊपर घुमाएंगे इस प्रकार से, तब आप महसूस कर पाएंगे कि इसका जो Display है ये स्लाइटली Curved है, एक अलग ही एक्सपीरियंस देता है। तो मुझे इसका जो हैंड फील है और जो टच फील है ये मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। ये जो बटन है इसे प्रेस करेंगे तो ये देखिए, ये है मेनू के ऑप्शंस। इसे फिर से प्रेस करेंगे ये स्विच करता है। और ये जो watch फेस है अगर मैं टैप करके होल्ड करूँ, ये देखिए ये ऑप्शन, ये वाला भी काफ़ी अच्छा है, और ये ये डिफ़ॉल्ट चार ऑप्शंस अवेलेबल है। वैसे आप और भी watch फेसेस को डाउनलोड कर पाएंगे। मुझे ये वाला जो है डिफ़ॉल्ट ये काफ़ी बढ़िया लगा। ऊपर से नीचे स्वाइप करेंगे, क्विक सेटिंग्स के ऑप्शंस जैसे कि दूसरे वॉचेज़ में आपको मिलता है। लेफ्ट टू राइट यहाँ पर आपको वॉइस का ऑप्शन मिलता है। Right to left activity data है। अब मैं इसे टेस्ट करने वाला हूँ। नीचे से ऊपर स्वाइप करेंगे तो मैसेजेस, जो भी मैसेजेस आपको मिलते हैं वॉचेस पर आप उसे पढ़ पाएंगे। और ये जो बटन है इसे प्रेस करने के बाद आपको ये मेनू के ऑप्शंस मिलते हैं। अब ये जो क्राउन है इसे रोटेट करने पर कुछ नहीं होता है। और यहाँ पे देखिए ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप इसके साथ में वॉइस कॉलिंग कर पाएंगे। ये आपके हार्ट रेट को मॉनिटरिंग कर सकता है, ब्लड ऑक्सीजन लेवल्स, स्लीप को मॉनिटरिंग कर सकता है। वर्कआउट में अगर आप जाएंगे तो ये देखिए ये हंड्रेड प्लस स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ को ट्रैक कर सकता है, मॉनिटरिंग कर सकता है। और ये देखिए ये अन्य ऑप्शंस अवेलेबल है। अब ज़्यादा करके जो ऑप्शंस है आपको दूसरे smart वॉचेज़ में भी मिलता है, तो यहाँ पर भी दिया हुआ है। प्लस कुछ गेम्स भी है, जैसे कि ये रेसिंग कार, ये जो गेम है इसे आप इस प्रकार से खेल सकते हैं, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और इसमें कॉलिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप यहाँ पर ऊपर जाएँ तो यहाँ पर डायल का ऑप्शन दिया हुआ है। मैं ये नंबर डायल करता हूँ और
Prepaid related queries, press 3.
तो जो आवाज़ आप सुन रहे थे वो इस watch के ज़रिए आ रहा था। इसमें जो बिल्ट इन speaker है इसके ज़रिए speaker की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी लाउड है, और जो माइक्रोफोन है इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो हैंड्स फ्री कॉलिंग के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। मैं आपको बता दूं कि ये जो watch है Bluetooth के ज़रिए आपके स्मार्टफोन के साथ में कनेक्ट होने वाला है, तो जो कॉलिंग फंक्शनैलिटी है वो Bluetooth के ज़रिए होने वाला है। ये देखिए, ये है ज़िप एक्टिव ऐप और ये जो Amazfit Pop 3S है इसे मैंने इस स्मार्टफोन के साथ में कनेक्ट कर दिया है। 78% बैटरी है, यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। नोटिफिकेशंस, जो ऐप नोटिफिकेशंस है आप यहाँ से एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। प्लस जो फर्मवेयर अपडेट आएगा वो यहाँ से आप कर पाएंगे। यहाँ पर watch सेटिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है। प्लस ये जो डायल सेंटर है यहाँ से आप बहुत सारे जो watch फेसेस है उसे डाउनलोड कर पाएंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइप के watch फेसेस हैं, ये देखिए। और ये वाला भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। ये नए watch फेसेस हैं। मैकेनिकल ऑप्शन भी यहाँ पे दिया हुआ है। वैसे फ़िलहाल तो काफ़ी लिमिटेड है, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइप के watch फेसेस हैं। जो मेनू स्टाइल्स है अगर आप चाहें तो उसे चेंज कर सकते हैं। ऑलवेज ऑन Display का भी ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। तो यहाँ पर जो ऑलवेज ऑन क्लॉक है उसे मैं एनेबल करता हूँ। डिजिटल क्लॉक मैंने ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है। और कुछ ही देर के बाद ये जो मेन watch फेस है ये ऑफ हो जाएगा, स्क्रीन ऑफ हो जाएगा, और जो ऑलवेज ऑन Display है देखिए अब ये ऑन हो गया है।
तो ऑलवेज ऑन सपोर्ट के साथ में आता है। तो इस watch को मैंने टेस्ट किया है, मेरा जो मॉर्निंग वॉक है उसके साथ में बहुत ही कंफर्टेबली हाथों में ये फिट होता है, हल्का भी है। प्लस ये देखिए मेरा जो वॉक शेड्यूल है उसे ये मॉनिटरिंग कर रहा है। तो मैंने तकरीबन 30 मिनट्स तक वॉक किया है और जो स्टेप काउंट इसने मुझे बताया है ये काफ़ी हद तक एक्यूरेट है। ये जो smartwatch है आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट्स देने वाला है। इसका जो हार्ट रेट सेंसर है ये काफ़ी एक्यूरेट है और जो एस पी ओ टू है ये भी काफ़ी एक्यूरेट है। इस watch में Bluetooth 5.2 टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है। ये I P six eight certified है, डस्ट और वाटर रेजिस्टेंट है। और battery life की अगर बात करें तो आपको तकरीबन सेवन टू नाइन डेज़ का battery life मिल सकता है। बहुत ही बढ़िया battery life है। अब ये जो Amazfit Pop 3S है ये सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ में आता है, प्लस metallic स्ट्रैप का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ये जो watch मेरे पास है सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ में, इसका प्राइसिंग है thirty nine double nine, three thousand nine hundred and ninety nine rupees, लेकिन ऑफर्स के तहत ये आपको तकरीबन three thousand four hundred and ninety nine rupees में मिल सकता है। और जो मेटल स्ट्रैप वेरिएंट है उसका प्राइसिंग है four thousand nine hundred and ninety nine rupees, लेकिन ऑफर्स के तहत वो आपको तकरीबन three thousand nine hundred and ninety nine rupees में मिल सकता है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये जो प्रोडक्ट है ये अमेज़ॉन पर अवेलेबल होगा। ये smartwatch आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। देखते रहिए।